क्या हाल चाल गाइस, एक क्वेश्चन सॉल्व करने वाले बेसिकली एचटीएमएल और JavaScript से रिलेटेड है, इंटरव्यू में पूछते हैं इसलिए सोचा डिस्कस कर लूँ। यहाँ पे एक क्वेश्चन ये है कि मेरे वेब पेज, एक वेब पेज है नॉर्मल, ठीक है, इस पर कुछ टेक्स्ट है, राइट। तो इंटरव्यूअर ये चाहते हैं कि अगर कोई भी स्ट्रिंग या let's say word, ठीक है, वो अगर कोई भी एन डिजिट ले लीजिए पाँच, ठीक है, सो अगर पाँच से ऊपर है तो उसका कलर चेंज हो जाए, तो ये कैसे करेंगे? मतलब कि एग्जांपल के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो ये पाँच से ऊपर है, ये सारे पाँच से ऊपर है, तो इसका कलर चेंज होना चाहिए, बाकी का वैसे ही रहना चाहिए। तो कलर आप कोई भी ले सकते हो, येलो कलर कुछ भी। तो यहाँ पे सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है, highlight all of the words on the web page over five characters long in paragraph text with a red background. तो मैंने ये खुद से लिख लिया, मतलब रेड बैकग्राउंड, आप कोई भी कलर ले सकते हो। और यहाँ पे जो मैं पाँच लिया, आप एन डिजिट ले सकते हो, कोई भी एन नंबर, ठीक है। ये मेरा वेब पेज है और यहाँ मैंने JavaScript अटैच किया हुआ है और ये मैंने नेट से कॉपी पेस्ट मार दिया न्यूज़, ठीक है, वर्ल्ड कप का। तो इससे घबराना नहीं है, मतलब क्या ये न्यूज़ है, ये न्यूज़ ही तो है। तो ये खून खराबा वाला न्यूज़ भी नहीं है, नॉर्मल है। अब मैं क्या करूँगा, ये पी के अंदर जो है ना, इसको मैं कैच करूँगा और इसके ऊपर मैं कोड लिखने वाला हूँ, ठीक है। आप चाहे तो मतलब कोई भी यहाँ पे एलिमेंट ले सकते हैं, लेकिन एग्जांपल के लिए कोई ना कोई तो कंटेनर लेना पड़ेगा, तो मैंने पैराग्राफ लिया, ठीक है। तो अब शुरू करते हैं। तो सबसे पहला स्टेप कौन सा है, अपने को पैराग्राफ टैग को चुनना है, ठीक है। तो चुन लेते हैं, अपने पास बहुत सारा तरीका है, document dot get element by D, get element by tag, बहुत सारा चीज़ है, लेकिन जो सबसे अच्छा है, राइट, मैं वो यूज़ करने वाला हूँ डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टर। अब डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टर क्या करता है, जो भी आप इसके अंदर टैग देंगे, एच टी एम एल टैग, वो फर्स्ट मैचिंग एलिमेंट उठाता है, ठीक है। तो यहाँ पे लेट से बहुत सारा पैराग्राफ टैग है, लेकिन फर्स्ट मैच कौन सा करेगा, ये पी, उसको उठा लेगा। और अगर आपको पूरे को चुनना है तो क्वेरी सेलेक्टर ऑल यूज़ करेंगे, लेकिन मैं यहाँ पे क्वेरी सेलेक्टर यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। ये JavaScript का पार्ट था। अब मैं इसको स्टोर करूँगा, तो इसका नाम देते हैं कौन, पैराग्राफ, ठीक है। इस पर मैं स्टोर कर लिया, राइट। अब पैराग्राफ मुझे मिल गया, अब मुझे क्या इसके अंदर चेंज करना है, राइट। तो मैं चेंज करने के लिए क्या करूँगा, यहाँ पर paragraph dot inner H T M L को कॉल करूँगा और आप जो भी सेट करोगे उससे inner H T M L change हो जाएगा, राइट। जैसे यहाँ पे नन कर दूंगा, ठीक है, तो आप ये देख सकते हो गायब हो गया, लेकिन मुझे ये नहीं करना, ठीक है, मतलब गायब होके नन आ गया, आ, लेकिन, लेकिन मुझे ये नहीं करना, मुझे एग्जिस्टिंग कंटेंट को उठाना है, ठीक है, और फिर उसको मॉडिफाई करके रिटर्न करना है, राइट। तो ये तो कंप्लीट सेट हो गया। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, paragraph dot right inner H T M L उठा लिया। सो एक तरफ मैं क्या कर रहा, सेट कर रहा, दूसरी तरफ मैं गेट कर रहा। अब यहाँ पे कैसा होगा, जैसे ही मैं paragraph dot inner H T M L करूँगा, राइट, जाहिर सी बात है अगर मैं यहाँ पे इंस्पेक्ट करके यहाँ पे अगर पेस्ट करूँगा तो आप देख सकते हो यहाँ पे क्या आएगा, राइट। सो ये कंटेंट आ गया, लेकिन ये कंटेंट कंप्लीट आ रहा है, राइट, ये कंप्लीट स्ट्रिंग है, राइट। अगर मैं यहाँ पर डॉट लेंथ करूँगा तो आपको लेंथ मिलेगा इतना है, राइट, यानी कि कंप्लीट स्ट्रिंग है, उसका लेंथ है, है ना।
तो मुझे कैसे पता चलेगा कि मुझे कैसे करना है कि इस स्ट्रिंग का जो भी है हर एक कैरेक्टर यानी सॉरी हर एक वर्ड को जाना है या हर एक वर्ड के पास जाना है, उसका लेंथ चेक करना है और अगर लेंथ है तो उसको कलर असाइन, लेंथ पाँच से ऊपर है तो उसको कलर असाइन करना है, बैकग्राउंड कलर, राइट। सो ये कैसे पॉसिबल है? सिंपल सा है, मुझे कुछ तो करना पड़ेगा, राइट, कि मैं एक एक वर्ड को जा सकूँ, राइट। तो अभी मैं एक कंप्लीट स्ट्रिंग, एक वर्ड है, इसको मैं एक एक वर्ड पे तो नहीं जा सकता, तो मुझे इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसको एरे में कन्वर्ट करना पड़ेगा। यानी कि मैं क्या करूँगा, इस हर एक स्ट्रिंग को एज ए एरे होल्ड कर लूँगा, राइट, या हर एक वर्ड को मैं एरे में रख लूँगा, फिर मैं उसके ऊपर लूप करूँगा। तो स्ट्रिंग को एरे में कन्वर्ट करना है, यानी कि बेसिकली तो मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले एक चीज़ पता करनी पड़ेगी कि मैं किससे किससे मतलब कि कन्वर्ट करना चाहता हूँ, स्ट्रिंग से, राइट, एरे में। तो अपने पास डॉट स्प्लिट है, तो अगर मैं यहाँ पे डॉट स्प्लिट यूज़ करूँगा, ठीक है, तो ये स्प्लिट बोलता है कि ठीक है तुम जो दे रहे हो मैं उसको बांट दूंगा, लेकिन किसमें, किससे कैसे चेक करूँगा कि कहाँ से बांटना है। तो मैं बोल रहा कि जहाँ भी तुम्हें स्पेस मिले उसको तुम बांट दो, ठीक है। तो अगर मैं ऐसे करता हूँ तो ये देखिए टोटल 123 दिया, ठीक है, और यहाँ पे आप देख सकते हो एक एक करके मैं हर एक वर्ड पे जा सकता हूँ, है ना, या फिर जो भी है। तो अब मुझे समझ में आ गया कि मुझे ऐसे बांटना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ पे लिखूँगा डॉट स्प्लिट, ठीक है, मैंने इसको डिवाइड कर दिया, राइट, मतलब बांट दिया। और ये बांटा हुआ चीज़ या डिवाइड किया हुआ चीज़ मुझे किस पे देगा, स्प्लिट किया हुआ चीज़ एक एरे में देगा, क्योंकि अपने पास जो स्प्लिट करने के बाद मल्टीपल चीज़ आएंगी, राइट, मल्टीपल चीज़ आएंगी, राइट। जैसे कि आपके पास कोई भी एक फ्रूट है, उसको आप मल्टीपल पीसेस में काट दोगे, तो पहले एक ही था, अब मल्टीपल पीसेस में काटने के बाद मल्टीपल उसके एलिमेंट आ गए, राइट, या कौन जो भी वैल्यू या फिर जो भी पीसेस आ गए, तो उसको होल्ड करने के लिए अपने पास एरे टाइप का कंटेनर चाहिए, इसलिए जो रिजल्ट आता है एरे में आता है, राइट। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, अब मैं इस एरे के ऊपर फॉर ईच, फॉर मैप कुछ, सॉरी फॉर ईच या कोई भी लूप यूज़ कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे मैप करूँगा, क्यों? क्योंकि मैप का काम क्या हमने पढ़ा JavaScript में, ट्रांसफॉर्मेशन के लिए यूज़ होता है, राइट। तो यहाँ पे हम ट्रांसफॉर्म ही करने वाले हैं और बेसिकली आप देख सकते हो मैं इसके बाद डॉट डॉट लिखता चला जा रहा हूँ, मतलब चेन कर रहा हूँ, यानी कि पहला रिजल्ट आने के बाद मैं दूसरा रिजल्ट, सॉरी पहला ऑपरेशन होने के बाद जो रिजल्ट आएगा उसके बाद मैं दूसरा ऑपरेशन परफॉर्म करूँगा। तो ये मैप आपको पता है एक फंक्शन लेता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक फंक्शन पास करूँगा और यहाँ पे मैं एरो फंक्शन यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। मैं एग्जांपल दे देता हूँ वर्ड, क्योंकि एक एक वर्ड आएगा, राइट। इसके ऊपर जो भी आप मैप करोगे एरे के ऊपर, क्योंकि ये मुझे क्या दे रहा है, एरे दे रहा है, राइट, अभी हमने देखा था। तो अब मैं यहाँ पे चेक करूँगा, ठीक है, क्योंकि अब मुझे एक एक वर्ड मिल रहा है, तो मैं एक काम करता हूँ, मैं रिटर्न कीवर्ड यूज़ करना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं मल्टीपल लाइन मतलब ले, मल्टीपल लाइन पे लिख सकूँ, इसलिए मैंने कर्ली ब्रेसेस यूज़ किया, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, चेक करूँगा वर्ड जो भी आ रहा है, अगर उसका लेंथ अगर ग्रेटर देन फाइव है, आप कोई भी नंबर ले सकते हो, तो मतलब फिर मैं यूज़ करूँगा टर्नरी ऑपरेटर, राइट। और मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे मुझे डायनेमिक JavaScript लिखनी है, तो मैं क्या यूज़ करने वाला हूँ, स्ट्रिंग के बीच में लिखनी है, तो मैं ये टिल्ड ऑपरेटर यूज़ करूँगा, राइट, आप जो बोलते हो। और ये सिंटेक्स में आपको पता है लेटेस्ट JavaScript सिंटेक्स है, ये स्पैन लिखूंगा, ठीक है। इस स्पैन के अंदर मैं क्या करूँगा, ये इंजेक्ट कर दूंगा जो भी एक्सप्रेशन अपना डायनेमिक वाला। तो अब हम जो क्या कर रहे हैं, स्ट्रिंग के बीच में वेरिएबल लिख रहे हैं, राइट। तो इस सिंटेक्स से हम लिख सकते हैं। अगर आप ऐसा सिंटेक्स करोगे तो ये काम नहीं करेगा। ये डबल कोट वाला सिंटेक्स यूज़ करोगे तो ये सब बराबर कर देगा, बोलेगा मैं नहीं जानता क्या है। इसलिए हम इसको ये बता रहे हैं कि देखो भाई मैं इसके अंदर जो लिख रहा हूँ डायनेमिक भी चीज़ है, ठीक है। तो वर्ड, ठीक है। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, आप चाहे तो यहाँ पे स्टाइल लिख के क्लास बना सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे सीधा स्टाइल ही लिख देता हूँ। या सॉरी, आप यहाँ पे चाहे तो स्टाइल लिख सकते हो या फिर क्लास भी ऐड कर सकते हो। मैं स्टाइल के साथ जाऊँगा और यहाँ पे मैं बैकग्राउंड ऐड कर दूँगा, ठीक है। बैकग्राउंड कलर, ठीक है, यहाँ पे मैं दे दूँगा रेड या ग्रीन, जो भी देना चाहो। ठीक है, रेड दे देते हैं। और मैं यहाँ पे कलर जो है उसको दे देता हूँ, सॉरी कलर दे देता हूँ वाइट, ठीक है, ताकि अपने को देखने में सही लगे, राइट। और उसको उसके बाद अगर लेट्स से ये कब होगा, सो बेसिकली मैं इसको भी नेक्स्ट लाइन में ले जाता हूँ। अगर ये ट्रू है तो ये रहे, ठीक है, और नहीं तो एल्स पार्ट, राइट। इसको मैं नेक्स्ट लाइन में लिख रहा वर्ड, जैसा है वैसे रिटर्न कर दो, ठीक है, ये चीज़ हो गया। अब मैं यहाँ पे क्या कर दूंगा, इसको रिटर्न कर दूंगा इस एक्सप्रेशन को, है ना। ये एक लाइन में बेसिकली अगर मैं लिखूँ तो कुछ ऐसा एक लाइन एक लाइन में आना चाहिए, लेकिन अच्छे से दिखने के लिए मैंने स्प्लिट किया। तो बेसिकली ये पहला एक्सप्रेशन है, अगर ये सही होगा तो ये होगा, ये यहाँ तक रन होगा, नहीं तो जैसा है वैसा, ठीक है। तो हम ये भी चाहते हैं कि अगर लेंथ बढ़ा है पाँच से तो ही ये उस पर इम्प्लीमेंट हो और बेसिकली ये रिटर्न कर देगा, ठीक है। अभी जो रिटर्न करेगा ये एट the end आपको पता है मैप क्या रिटर्न करता है, मैप रिटर्न करता है एक एरे, राइट, जो भी ट्रांसफॉर्म होने के बाद एक नया एरे रिटर्न करता है। तो क्या हम यहाँ पर एरे में थोड़ी दिखाना है, राइट। हमें यहाँ पे क्या करना है, हमें एज अ स्ट्रिंग वापस कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो मैंने क्या किया था, स्प्लिट, स्प्लिट का अपोजिट क्या होता है, ज्वाइन। तो मैंने जिस चीज़ से स्प्लिट किया था उसी चीज़ से मैं ज्वाइन कर दूंगा। तो मैंने कहा कि ये पूरे एरे उठाओ और सबके बीच में गैप दे के जोड़ दो, ठीक है। अब मैं अगर यहाँ पे जाऊँगा तो ये देखिए, इसको मैं ये करता हूँ तो ये देखिए, राइट, कि आप बेसिकली जो भी कैरेक्टर, अब जो जैसा कैरेक्टर दोगे, सॉरी लेंथ दोगे वैसा काम करेगा। अगर आप चाहते हो दस या छः या आठ, लेट्स से मैं एट देता हूँ तो कुछ कम मिलेंगे, राइट। तो आप एक इंटरव्यूअर आपसे पूछ सकता है ऐसा, राइट। तो इसलिए हमने डिस्कस किया कि एक वेब पेज के ऊपर अगर उसके साथ काम करना है तो कैसे करेंगे। सो I hope आपको ये समझ में आया होगा कि मैंने यहाँ पे क्या किया, पहले स्प्लिट किया, फिर मैप किया, मैप एक एरे रिटर्न करता है और क्योंकि हमने स्प्लिट किया था तो वापस अपने को जोड़ना पड़ेगा, राइट। तो पहले तोड़े हो, उस पर काम किए, फिर तो जोड़ना पड़ेगा ना वेब पेज को, क्योंकि एज अ स्ट्रिंग हम यहाँ पे यहाँ पे इनर टेक्स्ट में, इनर एच टी एम एल में फिल कर रहे हैं। इनर एच टी एम एल का सबसे अच्छा फ़ायदा क्या है, हम यहाँ पे इनर टेक्स्ट भी यूज़ कर सकते थे, लेकिन हमें इनर टेक्स्ट क्या रिटर्न करेगा, जो भी एलिमेंट के अंदर उसके चाइल्ड है या फिर एलिमेंट का टेक्स्ट है वो रिटर्न करेगा, ठीक है। इनर एच टी एम एल क्या रिटर्न करेगा, वही चीज़ लेकिन टैग के साथ, राइट। अगर एलिमेंट के अंदर टैग है, एलिमेंट मतलब एलिमेंट रिटर्न करेगा और उसके अंदर जो भी चाइल्ड का टैग है वो भी रिटर्न कर देगा टेक्स्ट के साथ। तो इसका ये फ़ायदा है। आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye bye, take care.